यानी कि हेल्थ एंग्जायटी क्या है?
जी। जी, भावना जी आपने बहुत वाजिब सवाल पूछा है कि हेल्थ एंग्जायटी जैसा कि नाम से ही विदित है कि स्वास्थ्य के बारे में चिंता। किसी को बीमारी की चिंता है तो किसी को चिंता की बीमारी है और जिनको हेल्थ एंग्जायटी हो जाती है, उनको दोनों ही होती है। उनको चिंता की बीमारी भी होती है और बीमारी की चिंता भी होती है। उनको बीमारी से मात्र डर लगता है, उनको कोई बीमारी होती नहीं है, उनको सिर्फ बीमारी से डर लगता है। और हेल्थ एंग्जायटी के अंदर बहुत सी बीमारियों से इंसान डरने लग जाता है। इनमें उन्हीं बीमारियों से डर आएगा जो असाध्य हैं, जी जो बीमारियां लाइलाज हैं, जैसे hiv। बहुत से ऐसे इंसान हैं जिनके मन में बार-बार hiv से रिलेटेड विचार भी आते रहते हैं और उनको लगता रहता है कि अब उनको hiv हो जाएगा। है नहीं, उनके खून में hiv नहीं है। वो बार-बार टेस्ट करवाएंगे, जांचें करवाएंगे, लेकिन रिपोर्ट हर बार नेगेटिव आएगी। इससे भी वो संतुष्ट नहीं होते। उनको यही लगता रहता है कि बाद में हो जाएगा, कहीं वो विंडो पीरियड में तो नहीं है, कुछ ना कुछ गड़बड़ है, उनको hiv की संभावना तो पक्की है। तो इसी संशय में वो जिंदगी बिताने लग जाते हैं। तो हेल्थ एंग्जायटी के संदर्भ में hiv का डर भी मन में आने लग जाता है। इसके अलावा रेबीज का डर भी आने लग जाता है कि उनको रेबीज हो जाएगा, कुत्ते के पास से निकले या कभी पास्ट में कुत्ते ने काटा है, तब उनको लगता है कि अब वो वायरस एक्टिव हो जाएगा, अब उनको रेबीज हो जाएगी। तो बार-बार गूगल पर या यूट्यूब पर वीडियो देखने लग जाते हैं। और इसके बाद कुछ लोगों को कैंसर का डर लगने लग जाता है कि उनको कैंसर हो जाएगा। और इसके अलावा हेपेटाइटिस बी और सी का डर भी हेल्थ एंग्जायटी के तहत आता है। इसमें शारीरिक बीमारियों के साथ-साथ मानसिक बीमारियों का डर भी होने लग जाता है कि उनको कहीं स्किज़ोफ्रेनिया तो नहीं है या स्किज़ोफ्रेनिया तो नहीं हो जाएगा, कहीं वो पागल हो जाएंगे। उनके मन में पागलपन वाले विचार आते रहते हैं कि वो पागल हो जाएंगे, उनको स्किज़ोफ्रेनिया हो जाएगा और बहुत से रोगों के विचार उनके मन में आते हैं, जैसे सफेद दाग का डर है, जैसे जो बीमारी लाइलाज या खतरनाक है उसी का डर उनके मन में आएगा और उसी से वो विचलित होंगे, घबरा जाएंगे। और गलती क्या करेंगे वो, जिनको भी हेल्थ एंग्जायटी है, चाहे hiv का विचार बार-बार आए, चाहे रेबीज का आए, वो गलतियां करते हैं। कॉमन गलती रहती है उनकी, जिसमें पहली गलती तो यही है कि वो यूट्यूब पर और यूट्यूब पर वीडियो देखते हैं, गूगल पर आर्टिकल पढ़ते हैं और डॉक्टर से पूछते हैं। और इससे अगली गलती रहती है बार-बार टेस्टिंग करवाना या वैक्सीन लेना या इलाज खोजते रहना। ये कुछ कॉमन गलतियां हैं।
जी, तो ये हेल्थ एंग्ज़ायटी के तहत ही रोग आते हैं।
तो फिर सर जैसे आपने कहा कि वो यूट्यूब पर देखते हैं या कहीं और इलाज खोजते हैं, तो फिर इसका इलाज पॉसिबल कैसे होता है?
जी। जी, hiv का इलाज तो मेडिकल साइंस के पास भी नहीं है, इसीलिए तो hiv का डर फँसा है। जिन बीमारियों का इलाज है जिन बीमारियों का इलाज मेडिकल साइंस के पास है, उन बीमारियों का डर मन में नहीं फँसेगा, क्योंकि हेल्थ एंग्ज़ायटी है ना चिंता स्वास्थ्य की चिंता, चिंता उसी बीमारी की आएगी जिसका इलाज नहीं है। तो अगर आपको बार-बार डर लग रहा है बीमारी से, चाहे वो hiv हो, चाहे वो रेबीज़ हो, चाहे कैंसर हो, तो आपको ये समझना है कि आपके मन में वायरस नहीं है या बीमारी सॉरी आपके शरीर में वायरस नहीं है, आपके खून में वायरस नहीं है, आपके तो मन में बीमारी है। तो आपको इलाज भी मानसिक बीमारी का लेना है, जिसे ocd या हेल्थ एंग्ज़ायटी कहा जाता है। इलाज उसका लेना है, hiv का या कैंसर का या रेबीज़ का इलाज नहीं लेना है। उस इलाज के विषय में ना तो डॉक्टर से पूछना है, ना यूट्यूब पर वीडियो देखना है, ना गूगल पर आर्टिकल पढ़ने हैं। सिर्फ़ मानसिक परेशानी का इलाज लेना है। उनको एक ही बात हमेशा याद रखनी है कि उनको डरने की बीमारी है, उनको बीमारी नहीं है, उनको सिर्फ़ और सिर्फ़ बीमारी से डरने की बीमारी हो गई है। अगर ये बात वो समझ जाते हैं तो आधा इलाज इसी फ़ॉर्मूले से हो जाता है। जी, भावना जी।